नमस्कार दोस्तों, AMBEDKar classes के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं कंप्लीट lucent GK के Biology के chapter wise onliner question को, जिसका चैप्टर नंबर दस मानव शरीर के तंत्र, जिसका टॉपिक है पीयूष ग्रंथि, यानी पीयूष ग्रंथि से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे, जो आने वाले किसी भी एग्ज़ाम में एग्ज़ाम के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। अगर क्वेश्चन पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें तथा शेयर करें। चलिए क्वेश्चन नंबर वन चल शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। देखिए मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि जो है पीयूष ग्रंथि, जिसे मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं या मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। ये मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो, किस हार्मोन की कमी से मनुष्य में बौनापन होता है? देखिए कौन सा हार्मोन के कारण जैसे मनुष्य में बौनापन होता है, मतलब हाइट में क्या होता है, वृद्धि नहीं हो पाता है, तो वो कौन सा हार्मोन है? S T H hormone, somatotropic hormone, S T H यानी सोमेटोट्रोपिक हार्मोन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तीन, पीयूष ग्रंथि का भार लगभग होता है। पीयूष ग्रंथि का भार लगभग कितना होता है? Zero point six gram, zero point six gram. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार, पीयूष ग्रंथि कपाल के स्फेनॉइड हड्डी, पीयूष ग्रंथि जो होता है कपाल के स्फेनॉइड हड्डी के एक गड्ढे में स्थित होता है, इसे क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहते हैं? सेल टॉर्सिका। इसे क्या कहते हैं? सेल टॉर्सिका। देखिए पीयूष ग्रंथि कपाल के स्फेनॉइड हड्डी में के एक गड्ढे में होता है, जिसे क्या कहते हैं बोल रहा? Sella turcica. Next question number पाँच, कौन सा हार्मोन थायराइड ग्रंथि को हार्मोन स्रावित करने के लिए प्रति प्रेरित करता है? कौन सा हार्मोन थायराइड ग्रंथि को हार्मोन स्रावित करने के लिए प्रेरित करता है? तो टी एस एच यानी thyroid stimulating hormone, T S H hormone जो होता है वो थायराइड ग्रंथि से हार्मोन स्रावित करने के लिए प्रेरित करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स, शिशुओं के लिए स्तनों में दूध स्राव उत्पन्न करता है। देखिए शिशुओं के लिए स्तनों में दूध दूध का स्राव उत्पन्न करता है बोल रहा है, तो एल टी एच यानी लैक्टोजेनिक हार्मोन। क्या होता है? एल टी एच यानी लैक्टोजेनिक हार्मोन। नेक्स्ट टॉपिक है अवटु ग्रंथि यानी थायराइड ग्लैंड। क्या होता है? थायराइड ग्लैंड। तो क्वेश्चन नंबर सात, अवटु ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन क्या जिसमें आयोडीन अधिक मात्रा, देखिए अवटु ग्रंथि से जो निकलने वाला हार्मोन जो होते हैं क्या क्या है जिसमें आयोडीन की मात्रा क्या होता है, अधिक होता है। जैसे यहाँ पर दो हार्मोन दिया है, एक थायरोक्सिन और एक ट्राइडोथायरोनिन।
ट्राइडोक्स थायरोक्सिन और ट्राइडोथायरोन, ये जो दो हार्मोन निकलता है वो आपका अवटु ग्रंथि से यानी थायराइड ग्लैंड से निकलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर आठ, थायरोक्सिन की कमी से होने वाला रोग। देखिए थायरोक्सिन की कमी से कौन कौन सा रोग होता है, तो देखिए इसमें दिया है जड़ मानवता। जड़ मानवता, ये जड़ मानवता कौन सा रोग होता है? इसमें देखिए बच्चों का मानसिक एवं शारीरिक विकास का क्या होता है, अवरोध। मतलब बच्चों का जो मानसिक और शारीरिक विकास क्या हो जाता है, सही तरह से नहीं हो पाता, अवरोध हो जाता है। इसको कौन सा रोग बोलते हैं? जड़ मानवता। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट रोग है घेंघा। थायरोक्सिन की कमी से घेंघा रोग होता है, जिसमें आयोडीन की कमी से ये थायराइड ग्रंथि, जो थायराइड ग्रंथि होता है उसके आकार में क्या होता है, वृद्धि हो जाता है। घेंघा रोग में क्या होता है, आयोडीन की कमी से थायराइड जो ग्रंथि होता है वो क्या होता है, वृद्धि हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन, लंबे समय तक थायरोक्सिन की कमी किस रोग के कारण सामान्य जनन कार्य संभव नहीं हो पाता। देखिए लंबे समय तक जब थायरोक्सिन की कमी होता है तो कौन सा रोग होता है जिसके कारण कि सामान्य जनन कार्य संभव नहीं हो पाता, तो ये हाइ हाइपोथायरॉयडिज्म। क्या होता है, हाइपोथायरॉयडिज्म। नेक्स्ट होता है अधिवृक्क ग्रंथि। अधिवृक्क ग्रंथि नेक्स्ट टॉपिक है अधिवृक्क ग्रंथि यानी एड्रिनल ग्लैंड। देखिए इसका क्वेश्चन नंबर दस, यह वृक्क के ऊपर स्थित होता है। अधिवृक्क जो ग्रंथि होता है ये कहाँ होता है, वृक्क यानी किडनी के क्या होता है, ठीक उसके ऊपर होता है। और इसका मुख्य कार्य क्या होता है, तनाव की स्थिति में हार्मोन का निकलना। तनाव की स्थिति में क्या होता है, हार्मोन का निकलना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अधिवृक्क ग्रंथि। अधिवृक्क ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन को क्या कहते हैं। देखिए अधिवृक्क ग्रंथि से जो एड्रेनल ग्लैंड से जो निकलने वाला हार्मोन को क्या कहते हैं, लड़ो और उड़ो हार्मोन। क्या कहा जाता है, लड़ो और उड़ो हार्मोन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह, हृदय स्पंदन के समय, हृदय स्पंदन के समय कौन सा हार्मोन अधिक मात्रा में स्रावित होता है? एपिनेफ्रिन। हृदय स्पंदन मतलब हार्ट, जो हृदय धड़कन के समय में कौन सा हार्मोन अधिक मात्रा में स्रावित होता है बोल रहा, तो एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन। चलिए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, उत्तेजना के समय कौन सा हार्मोन अधिक मात्रा में उत्सर्जित होता है? जैसे उत्तेजना बोलने से जैसे कि आप गुस्सा हो जाता है, क्रोध हो जाते हैं, भय होता है, डर होता है, खतरा होता है, तो उस समय में कौन सा हार्मोन जो होता है अधिक मात्रा में स्रावित होता है? तो ये एड्रेनलिन हार्मोन अधिक मात्रा में स्रावित होता है। देखिए एड्रेनलिन हार्मोन को ही लड़ो और उड़ो हार्मोन भी बोला जाता है। ये बहुत ही अधिक सभी एग्जाम सब में ये क्वेश्चन ज़्यादा देता है कि एड्रेनलिन हार्मोन जो होता है उसको क्या कहा जाता है, तो लड़ो और उड़ो हार्मोन। ये देखिए ये तनाव की स्थिति में या फिर आपका जब उत्तेजना बहुत बहुत अधिक उत्तेजना बोलने से जब बहुत अधिक उत्साह हो जाता है तो उत्तेजना उत्तेजना हो जाता है। फिर भय अगर डर होगा, खतरा होगा तो इस समय में तो कौन सा हार्मोन आता है, तो एड्रेनालिन हार्मोन। देखिए इस वीडियो में हम लोग सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर किए हैं। अगर क्वेश्चन पसंद आए तो लाइक करें, वीडियो को वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें तथा शेयर करें।